दोस्तों, ईवीएम और वीवीपैट को लेकर के चुनाव आयोग ने बड़ा खुलासा कर दिया और EVM VVPAT में जो धांधली होती है खुद ही उसका खुलासा जो है चुनाव आयोग ने कर दिया। ईवीएम और वीवीपैट को लेकर के नौ सौ बासठ पन्नों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट का अब बड़ा फैसला आ गया। सुप्रीम कोर्ट में चुनाव आयोग ने ऐसा कुछ कह दिया जिसे लेकर के तहलका मच गया। दो हज़ार चौबीस चुनाव से पहले पहले ADR association for democratic reforms का ईवीएम और वीवीपैट को लेकर के सुप्रीम कोर्ट पहुंचना और दो हज़ार चौबीस चुनाव में वीवीपैट से निकलने वाली हर एक वोटों की पर्ची की गिनती करना, इसे लेकर के इस मांग को लेकर के तहलका मचा हुआ है, जिस पर चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में जो बयान दिया उसी उससे राजनीतिक गलियारों में तहलका और राजनीतिक गलियारों में एक तरह से शोर जो है वो जोरों शोरों से पकड़ लिया है। क्या है पूरा मामला? ईवीएम और वीवीपैट पर सुप्रीम कोर्ट में क्या मामला चल रहा है और उसका असर दो हज़ार चौबीस चुनाव में किस तरह से पड़ने वाला है, बताएंगे आपको इस वीडियो में, तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देशनीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, एक तरफ पांचों राज्य के विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं, एक तरफ दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव की तैयारियां जोरों शोरों पर है। इस बीच ईवीएम और वीवीपैट को लेकर के सुप्रीम कोर्ट के समक्ष चुनाव आयोग ने सुनवाई के दौरान जो कुछ भी कहा उससे ये तो साफ हो गया कि वीवीपैट और ईवीएम में गड़बड़ी होती है और गड़बड़ी संभव है। एडीआर यानी एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में नौ सौ बासठ पन्नों की याचिका दाखिल की गई। याचिका में यह मांग की गई कि चुनाव आयोग ईवीएम की वीवीपैट से निकलने वाली सभी पर्चियों की गिनती करे, तभी पता चलेगा कि हमारे दिए गए वोट सही जगह पर गए या नहीं। दरअसल voter verifiable paper audit trail VVPAT, प्रत्येक ईवीएम मशीन के साथ एक वीवीपैट जो है जुड़ा हुआ होता है। वोट डालने के बाद सात सेकंड तक वोटर वीवीपैट में प्रिंट पेपर स्लिप को देख सकता है और उसने जो वोट दिया है वो सही जगह पर गया या नहीं, इसके बारे में वो जानकारी जुटा सकता है। इस पर चुनाव आयोग ने मान लिया है कि ऐसा कई बार होता है और हुआ है कि ईवीएम में डाले गए वोट और वीवीपैट से निकलने वाली पर्ची में अंतर हो जाता है। खबर क्या है दोस्तों आपके स्क्रीन पर। सुप्रीम कोर्ट पहुंचा एडीआर वीवीपैट की सभी पर्चियों को गिनने की उठाई मांग, दायर की याचिका। इसी ने बताया अगर वो वीवीपैट के सभी पर्चियों की गिनती करने लगे तो देश पुराने मतदान के युग में वापस चला जाएगा। सभी वीवीपैट पर्चियों की गिनती की मांग के लिए एडीआर पहुंचा सुप्रीम कोर्ट। चुनाव आयोग ने मानी मानवीय त्रुटि की बात।
एडीआर ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल कर वीवीपैट की सभी पर्चियों की गिनती की मांग की है। चुनाव आयोग Election Commission ने 4 सितंबर को इस पर जवाब दिया। Election commission ने बताया कि अगर वो वीवीपैट की 100 प्रतिशत पर्चियों की गिनती करने लगे तो देश मैनुअल मतदान के युग में वापस चला जाएगा। ये एक तरह से बैलेट पेपर के माध्यम से मतदान कराने जैसा ही होगा। अब तक चुनाव आयोग प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र के किसी पाँच मतदान केंद्र के सभी वीवीपैट पर्चियों की गिनती करवाता है। कई बार ईवीएम में पड़े वोटों और वीवीपैट से निकलने वाली पर्चियों में अंतर रह जाता है, लेकिन अगर मैनुअली गिनती करेंगे तो मानवीय त्रुटि की संभावना रह जाएगी। भारत में होने वाले चुनावों पर नजर रखने वाली संस्था एडीआर ने इस साल 13 मार्च को एक रिट याचिका दायर की थी। सात सेकंड तक वीवीपैट की पर्ची दिखने से कुछ हद तक मतदाताओं को यह पता चलने लगा कि वोटिंग जो है वो सही हो रही है या नहीं। हालाँकि अब भी मतदाता के लिए ये सुनिश्चित करने की कोई प्रक्रिया नहीं है कि वो रिकॉर्ड कर सके और या रिकॉर्ड में वो दर्ज हो जाए कि उन्होंने जिसे वोट दिया है और जो पर्ची निकल रही है दोनों सेम है। और अब मांग की जा रही है कि ये वीवीपैट और ईवीएम के बीच तालमेल है या नहीं है, वोट रिकॉर्ड के अनुसार गिना जाए, ताकि चुनाव जिसके जरिए हम पाँच साल के लिए देश का बागडोर किसी के हाथ में सौंपते हैं उस चुनाव को फेयर इलेक्शन कहा जा सके। इसके लिए गिनती करा दो ताकि पता चल जाए कि जनता श्योर हो जाए कि हाँ, जिसे हमने वोट दिया, जिसे मैंने वोट दिया, उसी के पास ये वोट गया हो। लेकिन चुनाव आयोग पर सत्ता पक्ष के इशारे पर काम करने का आरोप लगता आ रहा है और चुनाव आयोग ने ठीक उसी अंदाज में सुप्रीम कोर्ट में क्या विस्तारित में कहा है, मैं आपको एक एक कर बताऊँगी। जनसत्ता की रिपोर्ट की माने तो अपने जवाबी हलफनामे में चुनाव आयोग ने कहा कि भारत में कुल विधानसभा सीटें 4000 से अधिक हैं। हर विधानसभा सीट के पाँच मतदान केंद्रों को सभी वीवीपैट पर्चियों की गिनती करवाई जाती है। इसका मतलब यह हुआ कि 20,600 EVM vVPAT की गिनती होती है, जो इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूशन के सुझाव के मुताबिक सुझाए हुए मानक के चार सौ उनासी से बहुत अधिक है। अब सवाल उठता है दोस्तों कि अगर चुनाव आयोग इस बात को मान रही है कि ईवीएम में डाले गए वोटों और वीवीपैट से निकलने वाली पर्चियों में अंतर होता है, तो फिर चुनाव आयोग और सरकार खुलेआम धोखाधड़ी पर उतर आई है, यही साबित होता है। इसीलिए एडीआर ने 2024 चुनाव से पहले पहले ये मांग सुप्रीम कोर्ट में की थी कि वीवीपैट की पर्चियों की हाथ से गिनती हो जाए, मैनुअल गिनती हो जाए। 14 सितंबर को सुप्रीम कोर्ट में चुनाव आयोग ने साफ कर दिया कि हम जो है हम मैनुअल गिनती नहीं करेंगे, पर्चियों की गिनती अलग से नहीं होगी।
हाथ से गिनती करेंगे तो हम पुराने जमाने में चले जाएंगे और उससे गिनती में गड़बड़ी आ जाएगी। वैसे भी ईवीएम में पड़े वोटों और वीवीपैट से निकलने वाली पर्चियों में बड़ा फासला देखा जाता है, ऐसा भी चुनाव आयोग ने दावा किया। यानी कुल मिलाकर के सुप्रीम कोर्ट में चुनाव आयोग के आगे कुआं है और पीछे खाई जैसी हालत है। दरअसल अपने ही जाल में खुद फंस गए हैं चुनाव आयोग। अब विपक्ष सवाल पूछ रहा है कि इलेक्शन कमीशन का बयान संदेहजनक है। मोदी जी ने कहा कि लोकतंत्र की जननी है भारत, फिर इलेक्शन कमिश्नर को वीवीपैट की पर्ची की गिनती करने से क्यों दिक्कत हो रही है? दरअसल इसके पीछे क्या किसी और के इशारे पर जो है चुनाव आयोग काम कर रहा है, जिसके चलते उन्होंने चुनाव आयोग ने जाकर के सुप्रीम कोर्ट में इस तरह की बयान दी और साफ कर दिया कि हम तो गिनती नहीं करेंगे। जबकि एडीआर ने यह मांग उठाई थी। एडीआर को माना जाता है कि जितने भी चुनाव होते हैं उसकी निष्पक्षता जो है उसकी पूरा ख्याल जो है एडीआर रखता है, लेकिन अब एडीआर के खिलाफ जाकर के चुनाव आयोग किसके इशारे पर सुप्रीम कोर्ट में यह साफ कर दिया कि हम तो वीवीपैट और ईवीएम के बीच तालमेल है या नहीं है इसकी गिनती करने वाले नहीं है। दोस्तों जरा याद कीजिए कि किस तरह से इलेक्शन कमिश्नर को सरकार अपने पक्ष में रखने की कोशिश करती रही, जिसके चलते अभी सदन में ये जो विशेष सत्र बुलाया गया है इसमें बिल पास होगा कि इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति जो है उसमें सरकार, प्रधानमंत्री मोदी और लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे और कोई ना कोई केंद्रीय मंत्री को इसमें शामिल किया जाएगा। इसमें से सीजेआई जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उन्हें हटाया जा रहा है। अब आप समझ सकते हैं पूरे खेल को कि क्यों इलेक्शन कमिश्नर को सरकार अपने पाले में करना चाहती है या अपने मन मुताबिक इलेक्शन कमिश्नर को सरकार चुनना चाहती है, मोदी जी चुनना चाहते हैं, जिसके चलते चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को इस सिलेक्शन कमेटी से हटाया गया। और अब हम देख रहे हैं कि चुनाव आयोग किस तरह से सुप्रीम कोर्ट के आगे एडीआर की मांग को नकारते हुए नजर आ रहा है। दोस्तों इस पूरे विषय को आप किस तरह से देखते हैं? क्या आपको भी लगता है वाकई ईवीएम और वीवीपैट में कुछ ना कुछ गड़बड़ी या खेल हो सकती है, ऐसा संभावना होता है और इसी के चलते भारतीय जनता पार्टी बहुमत के साथ सरकार बनाती है जहां चाहती है? आप अपनी राय कमेंट कर जरूर लिखिएगा। बाकी ऐसी तमाम खबरों को पूरी निष्पक्षता के साथ, पूरी पड़ताल के साथ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो आर्थिक तौर पर देशनीति की मदद करें। थैंक्स ऑप्शन का वीडियो के अंत में इस्तेमाल करने की कोशिश कीजिए, ताकि अगर आप लोकतंत्र को बचाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को यानी मीडिया को बचाना होगा। और आज के जमाने में निष्पक्ष पत्रकारिता आपको सिर्फ और सिर्फ ऐसे यूट्यूब चैनल पर, ऐसे स्वतंत्र मीडिया पर ही देखने को मिलती है। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।
आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए महत्वपूर्ण है। देशनीति को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।